हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे Teach Coders channel पर। और हम लोग देख रहे हैं express js, जो कि यह node JS का पार्ट है। तो इस सीरीज में हम लोग Template engine सीखेंगे। तो आइए सबसे पहले समझते हैं Template engine कहते किसे। तो देखिए, एक ऐसा प्रोसेसर जो हमारे template और मॉड्यूल को कंबाइंड करके एक डॉक्यूमेंट को आउटपुट करे, उसे हम Template engine कहते हैं। ठीक है, जैसे कि हमारे देखिए JavaScript भी क्या है, एक तरह का मॉड्यूल ही है, तो उसी को template के साथ मर्ज होकर के, मतलब कि कंबाइंड होकर के एक नया आउटपुट रिटर्न करेगा। ये क्या, कौन, हमारा Template engine. तो Template engine भी बहुत से प्रकार के होते हैं, तो कौन कौन होते हैं देखिए, और इसके अलावा भी होते हैं, लेकिन यहाँ पे हम कुछ के लिस्ट को दिखाए हैं। तो यहाँ पे देखिए, एक होता है EJS, जो कि हम लोग इसमें यूज करने वाले हैं। उसके बाद होता है पग PUG, उसके बाद हमल.js, HAML, हमल.js, उसके बाद ETA, उसके बाद Marko, Blade, Haml coffee, हमल dash coffee, express dash HBS, और भी बहुत सारे होते हैं, लेकिन हम लोग इसका यूज करने वाले हैं। तो EJS के हेल्प से हम लोग क्या करेंगे, EJS के हेल्प से हम लोग डायनेमिक वेबसाइट को क्रिएट करेंगे। ठीक है, तो चलिए हम लोग अपने एडिटर पे चलते हैं जहाँ पे इसका प्रैक्टिस करेंगे। तो एक चीज़ और बता दूं, इसमें हम अभी ज़्यादा कंप्लीट डायनेमिक नहीं होगा, जब हम डेटाबेस सीखेंगे ना तब कंप्लीट डायनेमिक वेबसाइट बनाएंगे। इसमें हम कुछ पार्ट को हम डायनेमिक करके दिखाएंगे, जो कि हम JavaScript में उसके कोड को लिखेंगे और हमारा HTML में वो व्यू दिखेगा। ठीक है, तो चलते हैं हम लोग अपने एडिटर पे जहाँ पे इसका प्रैक्टिस करेंगे। तो सबसे पहले हमें क्या करना पड़ेगा, EJS को इंस्टॉल करना पड़ेगा। तो EJS को इंस्टॉल करने के लिए क्या करते हैं, गूगल पे चलते हैं। ठीक है, google.com। उसके बाद यहाँ पे क्या टाइप करेंगे, EJS। ठीक है, EJS type कर दिए। यहाँ पे देखिए EJS के ऑफिशियल वेबसाइट मिल गया हमें, और यहाँ पे हम नीचे हमें इंस्टॉल करने का कमांड दिया हुआ है, तो इसी को कॉपी करके हम चलते हैं यहाँ पे इंस्टॉल कर लेते हैं। ओके, और एंटर करते हैं, पेस्ट करके। उसके बाद कुछ सेकंड बाद हमारा ये इंस्टॉल हो जाएगा। इंस्टॉल होने लगा है, ये हमारा इंस्टॉल हो गया। तो चलिए देखिए उससे पहले ejs template engine को यूज़ करने से पहले आपको बता दूं कि पिछले बार देखिए हम लोग क्या किए थे, एक पब्लिक 2 के नाम से फोल्डर बनाए थे और इसमें हमारा सारा डेटा था। ठीक है, तो इसमें भी हमारा EJS में भी कुछ ऐसा ही होता है। EJS में क्या होता है, एक फोल्डर होता है जो कि व्यूज के नाम से होता है। इसमें देखिए पिछले बार क्या कर रहे थे, पब्लिक 1 पब्लिक रखे थे, उसके बाद पब्लिक 2, मतलब कुछ भी डाल रहे थे, ठीक है, क्योंकि हमारा स्टैटिक डेटा था। जब EJS template का इंजन का यूज करते हैं तो व्यूज फोल्डर होता है और व्यूज फोल्डर के अंदर हमारा जो HTML ये बनाया है ना, तो HTML के बदले जो भी आप फाइल का नाम तो वही रख सकते हैं, कुछ भी रख सकते हैं उसके बाद, लेकिन एक्सटेंशन .html ना दे करके EJS रखेंगे, ठीक है। तो चलिए हम पहले एक फोल्डर को बना लेते हैं और एक फाइल को भी बना लेते हैं सबसे पहले। तो यहाँ पे एक रूट पे हम एक फोल्डर बना देते हैं व्यूज, ओके, व्यूज, ठीक है। उसके बाद व्यूज के अंदर एक पेज बना देते हैं, फाइल बना देते हैं index.html। यहाँ नहीं लिखेंगे, उसमें लिखते थे क्या .html, लेकिन इसमें लिखेंगे EJS, ठीक है। इसका एक्सटेंशन होता है EJS, हमेशा यही रहेगा और व्यूज फोल्डर के ही अंदर होगा, इस चीज़ याद रखिएगा, ठीक है। उसके बाद जैसे कि हम और यूज करते थे ठीक उसी टाइप से यूज करेंगे, जैसे कि लेट, यहाँ पे क्या करते हैं Express को, सॉरी index.ejs में लिखा रहा है, इसमें नहीं लिखना होगा। यहाँ पे index4.js के नाम से एक फाइल बनाए, इसी के अंदर हम यूज करेंगे। तो देखिए let express is equal to क्या करेंगे, रिक्वायर, और यहाँ पे Express को इंपोर्ट कर लेंगे, ठीक है। Express को इंपोर्ट कर लिए। अब हम क्या करेंगे, ऐप को क्रिएट करेंगे। तो let app is equal to express, और ये हमारा ऐप भी क्रिएट हो गया। अब ऐप के साथ ही हम सेट कर देंगे Template engine को, और किस टाइप के इंजन को यूज कर रहे हैं वो भी हमें बता देंगे यहीं पे, ठीक है। तो देखिए Template engine को सेट करने के लिए क्या करना पड़ता है, सबसे पहले ऐप लिखेंगे, जो भी आपका ऐप है ऐप डॉट सेट मेथड का यूज करेंगे। और यहाँ पे देखिए Template engine के लिए यहाँ पे लिखेंगे view engine, ठीक है, एक इंजन का किस टाइप का व्यू है, तो यहाँ पे व्यू लिखेंगे VIEW view, और एक भी स्पेलिंग यहाँ पे गलत लिखेगा ना तो रन नहीं होगा, इसलिए स्पेलिंग सही दिखेगा। VIEW view space ENGINE engine, ठीक है। और एक पैरामीटर और होता है इसमें, एक पैरामीटर और होता है जिसका नाम है EJS, ठीक है। हम किस टाइप के Template engine का यूज कर रहे हैं, EJS template engine, ठीक है। तो यहाँ पे करेंगे क्या करेंगे EJS, okay, EJS कर दिए। अब हमारा इस ऐप के साथ ही हमारा view engine सेट हो गया, ठीक है। अब जैसे यूज करते हैं सिंपल वही कर लेंगे, ऐप डॉट गेट और राउंड ब्रेसेस, और राउंड ब्रेसेस के अंदर ये क्या करेंगे, सबसे पहले राउट को सेट कर देंगे। तो चलिए हम रूट का राउट सेट कर रहे हैं, ठीक है। उसके बाद यहाँ क्या करेंगे, कॉल बैक फंक्शन को यूज कर लेंगे, ठीक है, जो कि ऑलरेडी हम लोग जानते हैं ये सब। उसमें उसके बाद क्या होता है, रिक्वेस्ट और रिस्पॉन्स, REQ कर देते हैं और रिस्पॉन्स के लिए RES कर देते हैं, ठीक है। उसके बाद देखिए उसमें क्या करते थे, डेटा को भेजने के लिए RES dot क्या करते थे, रिस्पॉन्स डॉट क्या करते थे, सेंड कहीं किए थे, एक में सेंड फाइल किए थे, जब यहीं पे लिखे थे तो सेंड किए थे, जब HTML के डेटा को भेजे थे तो सेंड फाइल किए थे। लेकिन इसमें यहाँ पे वो नहीं करेंगे, यहाँ पे क्या करेंगे, जब EJS का डेटा भेजना होगा तो आपको लिखना पड़ेगा रेंडर, ठीक है, रेंडर मतलब कि आपके डेटा को HTML में बनाएगा यही। उसके बाद अब यहाँ पे अब इसके अंदर क्या क्या भेजना है, तो इसके अंदर देखिए एक तो ये जाएगा ही, मतलब इस अब इस यहाँ पे क्या होगा कि एक डेटा हम यहाँ पे अभी बनाएंगे और उस डेटा को इस फाइल के अंदर हमें भेजना है। तो सबसे पहले क्या देना पड़ेगा, इस फाइल का पाथ, फाइल का नाम, सॉरी पाथ नहीं, फाइल का नाम देंगे। तो यहाँ पे इसका फाइल का क्या नाम है, इंडेक्स, ठीक है। एक्सटेंशन देने की ज़रूरत नहीं है, या देंगे भी तो कोई दिक्कत ना है। तो यहाँ पे सिर्फ हम लिख देते हैं इंडेक्स, और भी स्ट्रिंग के रूप में लिखना पड़ेगा, ठीक है, इंडेक्स। और एक पैरामीटर और होता है जो कि डेटा, जो जिस डेटा को भेजना होता है, ठीक है। तो अभी हम डेटा को तो बनाए नहीं है, तो एक डेटा को बना लेते हैं यहाँ पे, let user is equal to curly braces, और इसमें हम डाल देते हैं कुछ डेटा लिस्ट बनाते हैं। स्टूडेंट का नाम डाल देते हैं, name is equal to Ram Kumar, ठीक है, राम कुमार। और इसी टाइप से हम एक और ले लेते हैं, ईमेल ले लेते हैं, EMAIL email ram@gmail.com, gmail.com, okay, ठीक है। उसके बाद एज भी ले लेते हैं, इसका एज ले लेते हैं, एज में डाल देते हैं 20, ओके, सेव करते हैं। अब देखिए अब इसमें कहा हमारा डेटा तो क्रिएट हो गया, तो डेटा हमारा क्या है, ऑब्जेक्ट टाइप का है जो कि यूजर है। तो यहाँ पे कॉमा और इसको करली ब्रेसेस लिख करके यहाँ पे इसके अंदर यूजर को पेस्ट कर देंगे। अब ये डेटा कहाँ चलाएगा, इस इंडेक्स के पास। तो ये इंडेक्स कहाँ है, ये हमारा है, देखिए, ठीक है। तो यहाँ पे आ जाएंगे हम। उसके बाद यहाँ पे क्या करते हैं, सबसे पहले तो हम HTML के फॉर्मेट बना देते हैं।
तो आप सोच रहे होंगे कि HTML के फॉर्मेट यहाँ पे यूज कर रहे हैं, तो हम लोग जो डायनेमिक करेंगे ना, डेटाबेस सीखेंगे वहाँ पे और अच्छे से करेंगे। तो अभी फ़िलहाल के लिए ये देखिए, तो हमारा ये HTML format बन गया और इसके अंदर हम स्टूडेंट के सारे डेटा लिस्ट बनाएंगे, इसलिए H1 में डाल देते हैं, H1 में डाल देते हैं स्टूडेंट डेटा लिस्ट, ठीक है, STUDENT student data list, ठीक है। तो इसमें हम क्या क्या दिखा रहे हैं देखिए, एक में हम दिखा रहे हैं नेम, नेम में क्या देंगे हम, यूजर टाइप से हम कर सकते हैं, यूजर डॉट, देखिए हाँ एक चीज़ और यहाँ पे देखिए, इसको एक्सेस ऐसे नहीं करेंगे जैसे आराम से ऐसे अभी कर रहे थे यूजर डॉट नेम, इसको डायरेक्ट इस टाइप से एक्सेस नहीं कर सकते, ठीक है। इसको एक्सेस करने के लिए क्या एक अलग सिंटेक्स है। सबसे पहले क्या लिखेंगे, लेस देन और परसेंटेज और उसके बाद is equal to round braces, और राउंड ब्रेसेस के अंदर ही आपका जो भी ऑब्जेक्ट के प्रॉपर्टी जो भी यूज करना होगा, जो भी डेटा दिखाना होगा इसके अंदर ही यूज करेंगे। और फिर इसको क्लोज भी करना होगा, जो ये सब हो किया है ना, तो इसको क्लोज भी करना होगा। तो सबसे पहले क्या लिखेंगे, परसेंटेज और उसके बाद ग्रेटर देन, ये हमारा क्लोज हो गया। अब इसके अंदर हम क्या कर सकते हैं, सबसे पहले देखिए हमारा यूजर है तो यूजर को कॉपी कर लिए, ठीक है, यहाँ पे पेस्ट कर दिए। और इसके बाद हमारा ये नेम है, ये नेम इसका प्रॉपर्टी है, तो यूजर डॉट नेम कर देंगे तो हमारा नेम दिख जाएगा यहाँ पे, ठीक है, नेम दिख गया, दिख जाएगा। अब चला करके दिखाते हैं इसे, nodemon के यूज करके चला देते हैं, node mon mon index index.js enter करते हैं। अब कुछ देर में चल जाएगा हमारा, देखिए 200 पोर्ट वर्किंग काम कर गया हमारा, ठीक है। उसके ये चल गया, सॉरी माफ़ कीजिएगा, ये हमारा इंडेक्स वाला, ये हमारा ये फाइल का क्या नाम है, index4.js, इसको क्लोज करना पड़ेगा। और देखिए एक चीज़ और यहाँ पे मिसिंग है अभी हमारा index.4, क्योंकि यहाँ पे हम पोर्ट को सेट नहीं किए, तो चलिए हम पोर्ट को भी सेट कर देते हैं पहले। तो यहाँ पे ऐप डॉट क्या करेंगे, लिसन, ऐप डॉट लिसन यहाँ पे डाल देते हैं 250, और इसमें कॉल बैक फंक्शन भी डाल देते हैं एक, ओके, कॉल बैक फंक्शन डाल दिए। और इसके अंदर क्या करेंगे, कंसोल में कुछ प्रिंट करा देते हैं, console.log, और यहाँ पे लिख देते हैं 250 port working, PORT port working, okay. और इसको हम अब इसको रन कराएंगे nodemon के थ्रू, NOD node MON nodemon index 4.js enter करते हैं, रन हो जाएगा। 250 हमारा पोर्ट रन हो गया। और चलते हैं यहाँ पे लोकल होस्ट और यहाँ पे 250 डाल देते हैं। ये देखिए नेम में राम कुमार आ गया, ठीक है। इसी टाइप से सारा हम डायनेमिक डेटा दिखा सकते हैं। देखिए नेम हो गया, अब ईमेल भी दिखा देते हैं। यहाँ पे ईमेल लिख लेते हैं और इसके प्रॉपर्टी भी चेंज कर देंगे, EMAIL email. और इस यूज़र के प्रॉपर्टी ईमेल के लिए क्या है, ईमेल, शॉर्ट ईमेल है, ठीक है। इसको ईमेल पेस्ट कर देते हैं और एज की भी डेटा को भी दिखा देते हैं। कॉपी, एक काम करना पड़ेगा, यहाँ पे BR भी करना पड़ेगा, ठीक है, BR कर देंगे और यहाँ पे भी BR, यहाँ पे भी एक BR लगा देते हैं और यहाँ पे एज, ओके, सेव करते हैं। ये देखिए रिफ्रेश करेंगे, ये आ गया, ठीक है। चाहे तो आप इसको टेबल में भी दिखा सकते हैं, आपकी मर्जी जैसे दिखाना हो, ओके। तो देखिए बेनिफिट हो गया ना। पिछले बार जो हम लोग यूज किए थे ये सारा क्या डेटा था, स्टैटिक डेटा था, ठीक है। लेकिन अब हम इसके अंदर इंडेक्स EJS के अंदर डायनेमिक डेटा का यूज करके आपको दिखा दिए। तो वैसे हम लोग जब मोंगो डेटाबेस पढ़ेंगे ना, तो उसको कंप्लीट उसमें हम एक साइट बनाएंगे डायनेमिक, ठीक है। एक CMS भी हम लोग प्रोजेक्ट पे काम करेंगे लाइव के, हमारा सारा कॉन्सेप्ट अच्छा, बहुत अच्छा क्लियर होगा। तो तब तक के लिए अब हम लोग इस वीडियो को रोकते हैं और मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में।
किन्हीं को टॉपिक से कोई रिलेटेड कोई क्वेश्चन हो या डाउट हो तो हमारे कमेंट बॉक्स में अपना कमेंट डालेंगे, ताकि आपके डाउट या क्वेश्चन को अच्छे से हम क्लियर कर सकें। दोस्तों, हमारे चैनल को सपोर्ट करने के लिए प्लीज़ आप लाइक करेंगे, कमेंट करेंगे, शेयर करेंगे और सब्सक्राइब करेंगे, जिससे हमारा मनोबल बढ़ते रहेगा और आपको ये लिए रिसर्च करके एक एक अच्छे से अच्छे टॉपिक पे हम वीडियो लाते रहेंगे, जिससे आपका करियर डेवलप होते रहेगा। तो मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए धन्यवाद।